studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत और कनाडा के बीच के जो रिश्ते हैं उसमें लगातार गिरावट आ रही है। आज सुबह ही मैंने वीडियो बनाया था और आपको बताया था कि सबसे पहले कनाडा ने भारत के टॉप डिप्लोमेट को एक्सपेल कर दिया, बर्खास्त कर दिया कनाडा से। और इसका कारण यह था कि जस्टिन Trudeau कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वहां की पार्लियामेंट में, वहां का जो पार्लियामेंट है, एक नाम है उसका हाउस ऑफ कॉमन, वहां पर जस्टिन Trudeau का एक बहुत बड़ा शॉकिंग रिमार्क आता है और उसमें वो डायरेक्टली भारत के ऊपर, भारत की एजेंसी के ऊपर आरोप लगाते हैं कि जो हरदीप सिंह निज्जर, जो कि एक खालिस्तानी टेररिस्ट था, उसको मारने में भारत का रोल है। और देखिए उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया, लेकिन यह कहा कहीं ना कहीं कि जो रॉ है वो इसके अंदर शामिल थी। तो इसी की वजह से जो टेंशन हैं वो आज सुबह से आप सुन रहे होंगे लगातार यहां पर बढ़ते जा रहे हैं कनाडा और भारत के बीच में। और इसी को देखते हुए अब ऑब्वियस सी बात है, भारत इससे पीछे हटने वाला नहीं था। अगर कनाडा ये सोच रहा था कि हमारे टॉप डिप्लोमेट को अगर वो बर्खास्त करेगा तो भारत कुछ नहीं कर पाएगा, तो यहां पर आप देख सकते हो in tit for tat move India ask Canada diplomat to leave within 5 days. तो भारत ने भी canadian diplomat को बर्खास्त किया है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। और साथ ही साथ इसका जो जियोपॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंस है, मतलब कि बाकी के जो देश हैं वो क्या कह रहे हैं, यूएस, यूके हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, उन सब के भी राय काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि यूएस की तरफ से भी बयान आया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसमें प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाए, तो हमारे 3 लाइव बैच 22 ऑफ September से स्टार्ट हो रहा है। सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हो तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, चल क्या रहा है यहां पर। देखिए जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि कनाडा ने सबसे पहले भारत के डिप्लोमेट को बर्खास्त किया, एक्सपेल किया। इसी को देखते हुए कुछ ही घंटों के बाद खबर आती है कि भारत ने भी Senior Canadian Diplomat को एक्सपेल कर दिया है, बर्खास्त कर दिया है। ये आप देख सकते हो जो Senior Canadian Diplomat है, इनका नाम है ओलिवियर सिल्वेस्टर। मैं आपको बताता हूं, ये जो ओलिवियर सिल्वेस्टर हैं ये Canadian intelligence agency station chief हैं, जो कि भारत के अन-, अ, भारत में थे under the official, uh, official cover, मतलब कि भारत को बताकर वो आए थे, and but he belong to Canadian intelligence agency station chief. और इसी की वजह से कहीं ना कहीं भारत ने इन्हीं को बर्खास्त किया, एक्सपेल किया है। और इसका कारण यह भी है, भारत ने इसका, अ, रीजन भी बताया है। भारत ने कहा है कि the decision reflects government of India's growing concern at the Interference of Canadian diplomats in our internal affairs. तो कहीं ना कहीं जो कनाडा के जो डिप्लोमेट्स हैं वो भारत के इंटरनल इंटरनल मैटर्स में दखल दे रहे हैं and their involvement in anti India activities. और भारत ने यह भी कहा है कि एंटी इंडिया एक्टिविटीज में भी ये लोग इन्वॉल्व हैं, इसी की वजह से भारत इनको एक्सपेल कर रहा है। लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे ना तो कहीं ना कहीं कनाडा की तरफ से जो स्टेप लिया गया, और स्पेशली इनफैक्ट आप देखोगे जी ट्वेंटी में जस्टिन Trudeau जब आए थे तो उन्होंने प्रेस से बातचीत करते हुए यह कहा था कि भारत कनाडा के अंदर इंटरफेयर कर रहा है, और इसी की वजह से कहीं ना कहीं ये टिट फॉर टैट आपको देखने को मिलेगा। और अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स पर जाओगे वहां पर आपको देखने को मिलेगा ये जो नोटिस जारी किया गया है, इसमें आज क्या हुआ कि सबसे पहले भारत सरकार ने जो कनाडा के हाई कमिश्नर हैं दिल्ली के अंदर उनको समन भेजा, उनको अपने पास बुलाया और बुलाकर यह साफ-साफ इसके बारे में रीजन दिया कि हम आपके जो सीनियर डिप्लोमेट हैं ओलिविया सिल्वेस्टर उनको एक्सपेल करते हैं। तो ये भारत की तरफ से यहां पर बोल दिया गया है। और जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि ये सारी चीजें अल्टीमेटली जस्टिन Trudeau की वजह से हो रही है, क्योंकि भारत का ऐसा मानना है कि जो खालिस्तानी सपोर्टर्स हैं उनको पनाह दे रहा है कनाडा, और इसमें कोई, कोई डाउट नहीं है, क्योंकि जिस तरह के अगर आप स्टेटमेंट देखोगे, अभी रिसेंटली जो पन्नू है, अगेन एक और खालिस्तानी टेररिस्ट, उसका भी अगर आप स्टेटमेंट देखोगे तो वो भारत को तोड़ने की बात कर रहा था। इसी की वजह से आप देखोगे तो आज सुबह ही यहां पर एक डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया गया था भारत की तरफ से। भारत ने कहा था कि जो भी जस्टिन Trudeau ने बोला है पार्लियामेंट के अंदर कनाडा में, उसको हम पूरी तरह से रिजेक्ट करते हैं। हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, रूल ऑफ लॉ को, लॉ को हम फॉलो करते हैं, एंड सच अनसब्सटैंशिएटेड एलिगेशन, मतलब इस तरह का जो एलिगेशन है लगाना वो सही नहीं है। उल्टा भारत ने कनाडा को ही बोल दिया कि आपको अपने देश के अंदर कार्रवाई करने की कोशिश करनी चाहिए, मतलब आपके यहां पर जो इलीगल एक्टिविटीज होती हैं, मर्डर्स होते हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग होता है, उसको आपको रोकने की कोशिश करनी चाहिए rather than blaming on India. तो अब देखिए यहां से आपको साफ-साफ देखने को मिल रहा होगा कि कनाडा जैसा देश, अब देखिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है ना क्योंकि यहां पर कनाडा की बात हो रही है और कनाडा जी सेवन का भी पार्ट है। और आपको यह भी समझना है कि जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जब भी यहां पर किसी डेवलपिंग कंट्रीज के साथ कोई भी मतभेद होता है तो सारे डेवलप्ड कंट्रीज, चाहे यूएस, ऑस्ट्रेलिया, यूके, वो सारे एक साथ आ जाते हैं और कहीं ना कहीं वो रिफ्लेक्शन आपको यहां पर भी देखने को मिलेगा। लेकिन भारत भी पीछे नहीं हटने वाला। देखो मैं आपको पहले बताता हूं, इसको लेकर यूएसए की तरफ से भी एक बयान आया है। अब यूएसए ने डायरेक्टली भारत का तो नाम नहीं लिया है, लेकिन आप देख सकते हो White House National Security Council spokesperson, उनकी तरफ से यह बयान आया है कि we are deeply concerned about the allegations referenced by the Prime Minister Trudeau. तो जो प्राइम मिनिस्टर Trudeau ने एलिगेशन भारत के ऊपर एक तरह से जो लगाया है, उससे हम काफी कंसर्न्ड हैं। We remain in regular contact with our Canadian partners. तो मतलब कहीं ना कहीं एक स्टेटमेंट के जरिए जो यूएस है वो एक प्रकार से दिखाने की कोशिश कर रहा है कि हम अपने कैनेडियन पार्टनर्स के साथ हैं। It is critical that Canada's investigation proceed and the perpetrators be brought to justice. तो जो भी आरोपी है हरदीप सिंह गुज-, निज्जर को मारने वाला, उसको जस्टिस पे लाना चाहिए, मतलब जो भी यहां पर दोषी है उसको यहां पर सामने लाना चाहिए, ऐसा यूएस की तरफ से स्टेटमेंट आया। अब देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि आपने रिसेंटली देखा होगा भारत और यूएस के संबंध काफी क्लोज हुए हैं। स्पेशली बाइडन जब भी पीएम मोदी से मिलते हैं तो एक पर्सनल टच आपको देखने को मिलता है। जी ट्वेंटी में जिस तरह से यहां पर तारीफ कर रहे थे बाइडन, पहले भी जब भी पिछले साल भी जी ट्वेंटी में मिले तो भी यहां पर तारीफ कर रहे थे। तो यहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि सन 2000 से लेकर अभी तक आप देखोगे पिछले 20-30 सालों में ये एक बहुत बड़ा टेस्ट होने वाला है यूएस इंडिया पार्टनरशिप के लिए, क्योंकि इतना बड़ा मुश्किल का घड़ी, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया यूएस जो देश है उसके जस्ट ऊपर ही आपको कनाडा देखने को मिलेगा नॉर्थ अमेरिका के अंदर, और यूएस और कनाडा काफी ज्यादा करीबी हैं। तो क्या यूएस पूरी तरह से साथ दे देगा कनाडा का? देखो कई एक्सपर्ट्स का मानना है ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि यूएस को इस समय भारत की पूरी आवश्यकता है। यहां पर जिस तरह से उसको चाइना को काउंटर करना है तो बिना भारत के वो चाइना को काउंटर कर ही नहीं सकता। तो ऑल्दो कहने के लिए आप कह सकते हो कि यहां पर एक स्टेटमेंट के जरिए कनाडा है उसको सहानुभूति देने की भली कोशिश कर सकता है, लेकिन अल्टीमेटली यूएस जो है वो भारत के साथ ही जाएगा, ऐसा कई सारे एक्सपर्ट्स कह रहे हैं। मतलब कि हो सकता है कि यूएस एक मीडिएटर का रोल शायद प्ले करे, क्योंकि सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो गई है भारत और कनाडा के बीच में। तो हो सकता है शायद बाइडन जो है वो भारत के प्राइम मिनिस्टर पीएम मोदी और कनाडा के पीएम Trudeau के साथ बातचीत कर सकते हैं। खैर यहां पर कई एक्सपर्ट्स का यह भी मानना है कि कनाडा ने जिस तरह से ओपनली इस तरह से चीजों को बोला है ना, वो ऐसा नहीं करना चाहिए था, मतलब कि इसको सही तरीके से डिप्लोमेटिक तरीके से चलाया जा सकता था। लेकिन Trudeau अचानक से आते हैं और पार्लियामेंट में वहां की जो हाउस ऑफ कॉमन है ओपनली बयान दे रहे हैं कि ये एक भारत की तरफ से कराया गया है, ऐसा लग रहा है रॉ इसके अंदर शामिल होगा। तो ये जो चीजें हैं वो लंबे समय तक जो रिलेशंस हैं उसके लिए सही नहीं होती हैं। और इनफैक्ट आप देख सकते हो यहां पर कनाडा में ही एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं ताहिर गोरा, उन्होंने भी यही कहा कि Canadian government can't distinguish between freedom of expression and promoting hatred. मतलब कि एक तरफ कनाडा यही कह रहा है ना बार बार अपने डिफेंस में कि जो खालिस्तानी सपोर्टर्स हैं वो उनका फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, वो एक्सप्रेस कर सकते हैं, वो कनाडा प्रमोट करता है। लेकिन Trudeau को यह समझना चाहिए कि एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और हेट्रेड में डिफरेंस होता है, वो उसको डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहे हैं। यहां पर साफ साफ दिख रहा है वीडियोस में कि खालिस्तानी सपोर्टर्स किस तरीके से हेट्रेड फैलाते हैं, मतलब भारत को तोड़ने की बात करते हैं। तो इसी की वजह से यह एक बहुत बड़ा मामला हो चुका है। वैसे मैं आपको बता दूं, रिपोर्ट में यही बताया गया है कि जस्टिन Trudeau ने इस मामले को देखते हुए यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन को से बातचीत की है और यूके के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक से भी बात की है। और मैं आपको बता दूं, यूके की तरफ से, यूके की सरकार के जो स्पोक्स पर्सन है उनकी तरफ से भी एक बयान आया है और उन्होंने कहा है we are in close touch with our Canadian partners about these serious allegations. और यही नहीं, ऑस्ट्रेलिया की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने भी कहा है it is deeply concerned by alleged Indian involvement in Nijjar's killing. देखो, वैसे अगर आप देखोगे इंडिविजुअली तो भारत का ऑस्ट्रेलिया के साथ, यूके के साथ आपने देखा अभी ऋषि सुनक जो कि खुद इंडियन ओरिजिन के हैं, और आपने देखा होगा कि जब ऋषि सुनक भारत आए थे, भारत ने ऋषि सुनक से भी बात की, मतलब कि यूके के साथ भी बातचीत की खालिस्तानी प्रॉब्लम को लेकर, और यूके ने इसको लेकर कड़ा कदम भी उठाया है। यूके ने कहा है कि हम उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ जब यही चीज जस्टिन Trudeau को बोली जाती है तो वो कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। तो यहां पर I am sure कि बाकी जो देश हैं वो भी भारत के कंसर्न को समझेंगे कि ये बहुत ज्यादा सीरियस चीजें हैं, यहां पर इसको हल्के में नहीं लिया जा सकता। और जहां तक भारत में डोमेस्टिक पॉलिटिक्स की बात है तो मैं आपको बता दूं, कांग्रेस पूरी तरह से इस समय सरकार के साथ है। यहां पर जो जयराम रमेश जी हैं उन्होंने कहा Congress has always believed that the country's fight against terrorism has to be uncompromising. तो कहीं ना कहीं जब भी इंटरनेशनल मैटर्स की बात आती है, भारत की बात आती है, तो डोमेस्टिकली भी हमें एक साथ स्ट्रांग रहना पड़ेगा। ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि इस समय दिख रहा है। देखते हैं आगे किस तरह से चीजें यहां पर बढ़ता है, क्या होगा आगे, मैं आपको अपडेट बताता रहूंगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, एक ज्योग्राफी का क्वेश्चन आपको बताना है कि जो ओल्ड फेथफुल नाम का गीजर है ये कौन से देश में आपको लोकेटेड मिलेगा, मतलब कहां पर देखने को मिलेगा। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं, वहां पर आपको मिल जाएंगे। और इसके अलावा अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हो। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live हमारे बैचेस को लेने के लिए और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। एंड I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।